Hello everyone, welcome to my channel. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। आज मैं आपके लिए काले चने की रेसिपी लेके आई हूँ, जो खाने में जितने टेस्टी होते हैं हेल्थ के लिए भी उतने ही अच्छे होते हैं। बहुत सारा प्रोटीन होता है इसमें, इसे हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो देख लेते हैं, मैंने यहाँ पर एक कटोरी चना लिया है जिसे मैंने रात भर भिगो के रखा था। तो ये देखिए ऐसे अच्छे से फूल गए हैं। और तीन प्याज लिए मैंने, लहसुन लिया है, लहसुन मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है, अदरक, हरी मिर्च, दो टमाटर और ये कुछ मैंने चार चम्मच मैंने जो कच्चे चने हैं इनको मैंने हल्का सा मिक्सी ग्राइंडर में पीस लिया है, पर पीसना थोड़ा दरदरा सा ही है, पेस्ट नहीं बनाना। प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है, टमाटर को भी चॉप कर लिया है, ग्रीन चिली और अदरक और लहसुन का मैंने पेस्ट बना लिया है। कुछ खड़े मसाले मैंने लिए हैं, तेज़पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची और ज़ीरा। यहाँ पे कुकर रख दिया मैंने गैस पे और इसमें मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है तो ये पहले खड़े मसाले इसमें डाल देंगे हम। थोड़ा सा इनको हमें भूनना है। अब यहाँ पर मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। एक मिनट के लिए इसे भी भून लेंगे अच्छे से, जैसे लहसुन का थोड़ा सा जो कच्चापन का टेस्ट है वो चला जाए। अब मैं प्याज ऐड कर रही हूँ। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। यहाँ पे मैं हरी मिर्च भी ऐड कर रही हूँ साथ में। अब सारे मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। ये देखिए प्याज जो है हल्के पिंक हो गए हैं। अब यहाँ मैं सूखे मसाले डाल रही हूँ। एक चम्मच मैंने नमक डाला है, आधा चम्मच हल्दी, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच रेड चिली तीखी वाली है, आधा चम्मच Garam masala. ज़्यादा मसाले मैंने यूज़ नहीं किए हैं, बिल्कुल सिंपल जो घर में मसाले हम यूज़ करते हैं डेली रूटीन में सब्ज़ी में वही डाले हैं। इन्हीं से आप देखिएगा कितनी अच्छी सब्ज़ी बनेगी। थोड़ा पानी डाल रही हूँ मैं कि जिससे ये मसाला जो है अच्छे से पक जाए।
Kasuri methi डाल रही हूँ एक चम्मच, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। मसाला थोड़ा पक चुका है, अब टमाटर ऐड कर देंगे इसमें। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए अच्छे से भूनना है हमें। और साथ में ही यहाँ पर हमने जो चने मिक्सी में पीस कर रखे थे वो भी डाल देंगे तड़के में। और थोड़ा सा पानी डालूंगी मैं तड़के में। अब सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसको भूनना है। इससे ग्रेवी में बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और ग्रेवी थोड़ी हमारी थिक बनेगी। अब मैं थोड़ी देर के लिए प्रेशर कुकर का ढक्कन ऐसे ढक रही हूँ और हमें इसे दो तीन मिनट के लिए पकाना है। तो देख लेते हैं एक बार ढक्कन हटाकर। देखिए मसाला अच्छे से पक गया है। देखिए मसाला अच्छे से पक गया है, ऑयल भी ऊपर आ गया है मसाले में। अब यहाँ पर हम चने ऐड कर देंगे। चनों को मैंने बॉईल नहीं किया है, सिर्फ भीगे हुए चने ही लिए हैं। अब बहुत अच्छे से हमें चनों को भी भूनना है। जितना अच्छे से सब मसाले चने वगैरह सब भूनेंगे सब्ज़ी में उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा धनिया भी साथ में ऐड कर दिया है। बनती हुई सब्ज़ी में थोड़ा सा धनिया जब डाल देते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। और यहाँ थोड़ा मैं पानी ऐड कर रही हूँ। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और फिर से हम थोड़ी देर ढक के इसको दो तीन मिनट के लिए चनों को पकाएंगे। एक बार ढक्कन हटा के देख लेते हैं, दो तीन मिनट हो गए हैं। देखिए चनों को भूनते हुए मिक्स करेंगे। देखिए चने काफ़ी अच्छे से भुन गए हैं, तड़के के साथ मिक्स हो गए हैं। अब हम यहाँ पर पानी ऐड करें। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी पानी डाला है और आधा कटोरी मैं और डालूँगी, मतलब कुल मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया है। एक बार अच्छे से मिक्स करके और ढक्कन लगा देंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दिया है मैंने यहाँ पर और सात से आठ सीटी आने तक इसे पकाना है। तो ये सात से आठ सीटी हो चुकी है, प्रेशर निकल चुका है। अब ढक्कन खोल के देखते हैं सब्ज़ी कैसी तैयार हुई है। तो ये प्रेशर कुकर का ढक्कन मैं निकाल रही हूँ। देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है, कितना अच्छा कलर आया है।
देखिए बहुत अच्छी सब्ज़ी तैयार हुई है। एक बार अगर आप ये Kale Chane Ki Sabji इस तरह से बना लेंगे घर में तो आप इसे रोज़ रोज़ बना के खाएंगे। इतनी टेस्टी होती है सब्ज़ी और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर मैंने इसे बाउल में सर्व कर दिया है थोड़ा सा धनिया पत्ती के साथ में। अब आप भी अपने घर में जल्दी से ये सब्ज़ी बनाकर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। Thank you for watching my videos.